हेलो स्टूडेंट्स, तो बच्चों आज हम general knowledge में चैप्टर 14 पजलिंग वर्ड्स के बारे में सीखेंगे। तो चलो अब हम यहाँ पर सीखते हैं। Look at the following pictures and write the correct name under each picture. तो बच्चों आपको यहाँ पर पिक्चर्स देखने हैं और नीचे उनके करेक्ट आंसर नीचे लिखने हैं। Choose your answer from the words given at the left side of the pictures. तो बच्चों आपको यहाँ पर आंसर लेफ्ट साइड में से चूज करके नीचे पिक्चर के नीचे लिखने हैं। तो चलो अब हम स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर टू वर्ड्स आपको दिए गए हैं। R A I N rain, rain means बारिश। तो यहाँ पर रेन का पिक्चर यहाँ पर है सेकंड नंबर में, तो आपको यहाँ पर लिखना है R A I N rain. और यहाँ पर है R E I N rein, या रेन मीन्स जो यहाँ पर एक घोड़े की रस्सी है, तो यहाँ पर आपको लिखना है rein, R E I N rein. अब हम देखेंगे नेक्स्ट। तो यहाँ पर है फर्स्ट वर्ड है hair, H A I R hair, hair means बाल। तो यहाँ पर बाल का पिक्चर यहाँ पर है, तो आपको यहाँ पर लिखना है hair, H A I R I R hair. Next यहाँ पर है H A R E hare, hare means खरगोश, तो आपको यहाँ पर लिखना है H A R E hare. Next यहाँ पर है plain, P L I P L A I N plain, plain means सपाट। तो यहाँ पर यहाँ पर फाइव नंबर में यहाँ पर पिक्चर में है प्लेन, तो आपको यहाँ पर लिखना है P L A I N plain. और नेक्स्ट यहाँ पर वर्ड है P L A N E plane, तो यहाँ पर आपको लिखना है P L A N E plane, जो यहाँ पर एरोप्लेन है। नेक्स्ट यहाँ पर वर्ड है S double O T soot. तो यहाँ पर सूट का पिक्चर में हम लिखेंगे एट नंबर में soot, S double O T soot. Soot का मतलब होता है कालिख, जो कुछ काले रंग का कार्बन का होता है उसे हम सूट कहते हैं। एंड नेक्स्ट यहाँ पर है S U I T suit, जो आप कोट सूट पहनते हो वो, तो आपको यहाँ पर लिखना है S U I T suit.
नेक्स्ट यहाँ पर वर्ड है N I G H T night. तो नाइट का मीनिंग होता है अंधेरा। तो आपको यहाँ पर पिक्चर में नाइन नंबर में आपको अंधेरा दिखाई दे रहा है तो आपको यहाँ पर लिखना है night word N I G H T night. और दूसरा वर्ड यहाँ पर है K N I G H T knight. यहाँ पर के साइलेंट है, इसलिए हम नाइट बोलते हैं। तो यहाँ पर नाइट का मीनिंग होता है शूरवीर, जो रोबोट जैसा शूरवीर होता है वो। तो आपको यहाँ पर लिखना है knight K N I G T knight. तो बच्चों, आपको यहाँ पर अच्छे से पिक्चर देखने हैं और ये पजलिंग वर्ड्स को सोल्व करने हैं। तो बच्चों, हमारा चैप्टर यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। So bye bye, thank you.